हलो स्वागा थे आपका फिजिक्स वित इलेक्टानिक्स पार्ट साला में आज का जो वीडियो है ये वीडियो उन सभी इस्टुडेंट्स के लिए इंपार्टेंट है जो लोग दो हजार चौबिस में बीएसी फर्स्ट इयर में एंड्मिशन ले रखें ओके आज के इस वीडियो में हम लोग सिलेवस का जो भी इंपार्टेंट टापिक है उसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे उन वीडियो में आपको नोड्स ही बनाया जाएगा वहाँ आपने नोड्स को भी प्रिपेयर कर सकते हैं ओके तो चली हम लोग सिलेवस को देखते हैं ओके अब नहीं लिखें तो साब को कन्फ्यूज नहीं ना है ब्यासी फर्ष्टर के फर्स समेश्टर के सिलेवस को हम लोग देख रहे हैं ओके ये सिलेवस जो है दो पार्ट में बटा हुआ है एक क्या आपका पार्ट ए है और दूसरा क्या आपका पार्ट बी है इतना चीज के पार्ट में जो पार्ट भी है उसका बस नाम निटोनियन मेकानिक्स करके लिखा है उसमें बेव मोशन एड नहीं किया है तुस्से आपको कन्फ्यूज नहीं होना है अगर यहां पर टाइटिल में बेव मोशन नहीं है तब भी अंदर आपको बेव मोशन का एक चेप्टर आपको पढ़ना है तो कोई कन्फ्यूज नहीं है आप मत पालिएगा ओके आप देखिए जो पार्ट ए है इसमें क्या करने हम लोग को चार चेप्टर पढ़ना है और जो पार्ट भी है इसमें भी हम लोग को क्या करने है चार चेप्टर पढ़ना है और जो आपका पेपर ह का होगा और इस 75 नंबर में इन 4 चेप्टर से और इन 4 चेप्टर से मिला के कोशन पूछे जाते हैं ठेक तो क्या-क्या important कोशन है क्या क्या टापिक है इसको आगे आने वीडियो में बताया जाएगा ठेक टोटल आपका क्या होगा थियोरी का जो पेपर होता है 100 नंबर को होत अब फिर 100 नंबर का प्या होगा टेकल होगा 100 नंबर का थियोरी फेपर और थियोरी पेपर नंबर का प्रेटिकल होगा यह मिला के 100 और 100 का प्रेटकल टोटल आपका क्या हो गया प्रेटकल थियोरी मिला के 200 numbers के physics के paper आपके होंगे clear? clear है ना? अब देखिए इस पे जो mathematical physics है इसका जो पहला chapter है यह क्या आपका vector algebra करके लिखा हुआ है ठीक? तब देखिए यह जो mathematical physics एक तरीके साब का basic math वगरा है जो पीछे आप पढ़ें थोड़ा बहुत इसमें नए आपको देखने को मिलेगा ठीक? अब देखिए algebra में जब आप पढ़ते थे पीछे के class में जब आप algebra पढ़ते थे तो आप क्या पढ़ते थे? वहाँ पर आप addition, subtraction, multiplication पढ़ते थे तो ऐसे यहाँ भी algebra लिखा है लेकिन उसके आगे क्या लिखा है? वेक्टर लिखा है, इसका अनलब क्या करना है? यहाँ पर जो वेक्टर है उसके addition, subtraction इस सब चीजों के बारे में क्या करना है? पढ़ना है, clear? ठीक ना? scalar, vector यह सब पढ़ना है, इंटर में, physics में तो उसी सब चीजों को क्या करना है, थोड़ा detail में पढ़ना है, अब देखिए जो दूसरा unit है, उसका क्या नाम है? vector calculus नाम है, ठीक? तो calculus आप याद करिए, जब पीछे divergence थूरम, strokes curriculum, फिर आपको greens थूरम, यह सब इसमें आपको detail ना पढ़ना है, ठीक? अभी हर एक chapter का क्या क्या content है, उसके video को मैं अभी share कर दूँगा, वहाँ से आप इसके लिए सकते हैं, या whatsapp, या telegram पे आप syllabus के पूरे content को भी ले सकते हैं, ओके? अब देखें, जो third chapter है, यह क्या आपका coordinate system करके दिया हुआ, ठीक? इसमें हम लोग को coordinate वगरा के बारे हम पढ़ना है, cartesian coordinate, spherical coordinate, cylindrical coordinate, इन सब चीजों के बारे हम पढ़ना है, फिर दूसरे से relation कैसे हम cartesian से spherical में साथ जा सकते हैं, कैसे हम cartesian से cylindrical में जा सकते हैं, मलब इनके आपस के conversion वगरा के बारे में क्या करना है, पढ़ना है, ओके? अब देखें, जो fourth chapter है, यह थोड़ा आपके लिए क्या है? नया है, introduction to tensor, इसमें थोड़ी से आपको नए चीज़े देखने को भी लेंगे, तो इसको जो हम लोग आपके पढ़ेंगे, तो अच्छे से आपको समझाया जाएगा, ओके? अब देखें, जो part B है, इसमें 4 चेप्टर बताएं है, ठीक? तो इसका जो पहला चेप्टर है, यह क्या आपका dynamics of system of particle, ठीक? इसमें क्या करना है? पार्टिकल के dynamics होगरों के बारें पढ़ना है, ठीक? बीचे आप पढ़ें, न्यूटन स्लाव अगरा पढ़ें न, वह ऐस सब चीज़े हम लोग को क्या करना है, इसमें पढ़ना है, ठीक? फिर क्या होगा जब particles होगरों को बनाएं, आप पढ़ना है, आप याद करिएगा moment of inertia होगरा पढ़ें है, इंटर में ठीक? तो ही moment of inertia होगरा पढ़ना है, थोड़ा सा उसे high level का पढ़ना है, ओक? अब यहाँ पर क्या है? प्लेनेट्स और सेटलाइट के motion को पढ़ना है, यह भी आप इंटर में पढ़ना है, ठीक? तो 75% आप इंटर में पढ़ चुक है है, यहाँ पर बस extra हम लोगो 25% पढ़ना है, ठीक? यह आपका syllabus काफी easy होने वाला है, देखेगा जब बताया जाएगा तो आपको काफी अच्छे से समझ में आएगा, किसी तरीके सा आपको डरना नहीं है, अब देखे जो fourth unit है, यह क्या motion वगरा के बारे में, फिर damp harmonic acceleration वगरा के बारे में, फिर आपको force harmonic acceleration वगरा के बारे में क्या करना है, इसमें पढ़ना है, फेज विलाष्टी, गुरूप विलाष्टी, यह सठी जो को क्या करना है, पढ़ना है, ओके? तो इस तरीके से आपके BSC first year के first semester physics में, total क्या है, 8 chapter है इन 8 chapter से क्या होगा question बनाए जाएगा, 75 number का फियोरी का written paper होने वाला है, ओके? अब इस chapter के अंदर क्या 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 content है, उसको मैं share कर देता हूँ, आप चाहें तो इसकी इन साथ ले सकते हैं, ओके? देखियो student, अब हम लोग unit wise content को देखेंगे, ठीक? तो देखिए, आपे part A क unit wise content को हम लोग देखने चलना है, और यह part A आपका है क्या? mathematical physics है, ठीक? अब इस mathematical physics का जो first unit है, वो क्या है vector algebra है, इस vector algebra के अंदर हम लोग को इतने सारे content को पढ़ना है, ओके? इतने सारे content को क्या करना है, पढ़ना है, ओके? फिर आपका जो second unit है, part A का वो क्या vector calculus है, उसके अ theorem है, ये तीनों theorem most most important है, इन तीनों में से एक theorem तो आपको exam में आना confirm है, वो भी long question में पूछा जाता है, ठीक? तो इन theorem को मैं detail ने पढ़ाऊंगा, वहाँ से आप अच्छे से note सोगरा बना के पढ़िएगा, ठीक? अब देखिए, जो third unit है, उसका जो content है, वो भी आपको इस की inside ले सकते है, ठीक? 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 जो है आपका coordinate system, उसके ये सारे content है, और जो fourth unit है, introduction to tensor, उसके ये content है, clear? अब देखिए, यहाँ पर जो fourth unit है, ये थोड़ा आपके लिए नया है, ठीक? जिसको मैं जब detail ने पढ़ाऊंगा, तो वहाँ से आप चीजों को अच् classmate के साथ share करती रहेगे, अगर आपका response अच्छा रहेगा, तो definitely बहुत ही अच्छा content आपको provide किया जाएगा, आप जाके channel पर playlist देखिएगा, फिर semester 6 semester का, वहाँ पर जाके देखिए, अच्छे अच्छे content provide किया गया है, ठीक? clear? तो आपका अब आपका response अच्छा रहा, तो पढ़ना है, ओके, आप इसकिल साथ लेती रहेए, एक एक चीज पढ़ाँगा, अगर वीडियो फालतु में लबा होगा, अब देखिए क्या unit second dynamics of rigid body है, इसके अंदर इन सब content के बारे हम लोगो क्या करना है, पढ़ना है, फिर जो third unit है, वो क्या motion of planets and satellite है, इसके अंदर हम इन सब चीजों के बारे में क्या करना है, पढ़ना है, फिक, अब देखिए third unit में क्या आपका, third unit में, जो capilar slab, planetary motion हो रहा है, ये क्या है काफी जादे important है, फिक, इन सब चीजों को भी detail में पढ़ाया जाएगा, फिक, मैं slavus के content को पढ़ाने के पहले, एक आपको important question का दूर मिलेंगे, अब देखिए, जो आपका fourth unit है, ये क्या है, बे motion है, इसमें आपको इतने सारे content के बारे में पढ़ना है, तो आज की वीडियों बस इतना ही, आज की वीडियों हम लोग अपने syllabus को देख लिया है, अब आगे आनल वीडियों हम लोग most important topic के बारे में detail ने पढ़ेंगे, okay, thank you for watching.